खिसारी लाल यादव और पवंद सिंग लंडन में एक बार मिले और आपको बता दें ये फोटोस मीडिया में लगातार वाइरल हो रही है इसके पीछे यानि इनके मिलने के पीछे की वज़े यही बताई जा रही है कि हो सकता है कि ये दोनों नजर आए प्रतिग्यात्री में जी हाँ प्रतिग्यात्री आप सभी जानते हैं कि मूवी बनने वाली है जिसके शूटिंग जल्द ही स्टार्ट होगी फिल्म में दिनेस लाल यादो नी रहुआ और कि सारी लाल यादो तैम आने जा रहे हैं क्योंकि ये दोनों ने अपनी तरफ से हामी भर दी है लेकिन बास सिर्फ पवन सिंग पर अटकी हुई है ये फिल्म मल्टी स्टारर फिल्म होगी इस फिल्म में तीन हीरो होंगे लेकिन तीसरे हीरो पर यानि कि पवन सिंग पर अभी भी चुपी साधे हुए है लोग पवन सिंग भी साधे हुए ये बात नहीं है कि इनके पास ओफर नहीं गया है, ओफर इस फिल्म का गया हुआ है, लेकिन अभी तक पवन सिंग ने कुछ भी नहीं कहा है। तो सकता है आने वाले समय में पवंद सिंग अपनी रजामंदी दे दे अगर पवंद सिंग अपनी रजामंदी देते हैं तो भोचपूरी की अब तक कि सबसे महंगी फिल्म बनेगी है जी हाँ जिस फिल्म का बज़ी करोणों में होगा यूकि आप ऐसे भी अंदाजा लगाएंगे तो ये तीनों स्टार जिस फिल्म में होंगे उनकी फीस ही इतनी होगी वो करोणों में जाएगी और अब बात अगर आप ये कहेंगे कि क्या इससे पहले कोशिश नहीं हुई इन तीनों को साथ मिलाने की तो हम आपको बता दे कि इससे पहले कई मरतबा जब परिवार फिल्म बन रही थी जो कि निरहुआ की बहुत ही फेमस फिल्म है परिवार टू बनने की बात हुई थी तभी इन दोनों खेसारी और पवन को ओफर किया गया था लेकिन ये दोनों फिल्म करने से इंकार कर दिये क्योंकि उस वक्त इन बहुत ही जादा तलखियों वाले थे लेकिन दिनेश लाल यादो निरहुआ की इन दोनों के साथ mutual understanding है ये दोनों के साथ बहुत ही अच्छी जमती है और दोनों ही दिनेश लाल यादो निरहुआ को अपना बड़ा भाई मानते हैं इसलिए इस बात पर हमने भी कल एक वीडिय बनाया था और आज हम इसले भी बना रहे हैं क्योंकि लोग इन्हें देखना चाहते हैं साथ ही छटके गीतों को लेकर पवन सिंग के फैंस के बीच बहुत निराशा है और पवन सिंग के फैंस चाह रहे हैं कि एक कोई न कोई गाना तो जरूर आए इसलिए अपील भी की ज लगता है बोच पूरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूली